नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार।
प्रधानमंत्री Narendra Modi ने बेंगलुरु में आज शनिवार को तेजस फाइटर प्लेन में उड़ान भरी। पीएम ने कहा कि ये गजब का अनुभव रहा। इस उड़ान से मेरे अंदर देश की स्वदेशी क्षमताओं पर भरोसा और भी बढ़ गया है। पीएम ने यह भी लिखा कि मैं आज तेजस में उड़ान भरते हुए अत्यंत गर्व के साथ कह सकता हूँ कि हमारी मेहनत और लगन के कारण हम आत्मनिर्भरता के क्षेत्र में विश्व में किसी से कम नहीं हैं। पीएम ने कहा कि भारतीय वायुसेना, डीआरडीओ और एचएएल के साथ ही समस्त भारतवासियों को हार्दिक शुभकामनाएं। उत्तरकाशी के सिलक्यारा टनल में फंसे इकतालीस मजदूरों को बाहर निकालने की कोशिशों में हर दिन नई नई बाधाएं सामने आ रही हैं। मजदूरों से महज 10 मीटर दूर अमेरिकी आगर मशीन टूट गई, जिसके कारण रेस्क्यू का काम शुक्रवार से रुका है। एक्सपर्ट्स के मुताबिक अब आगर से ड्रिलिंग नहीं होगी, न ही दूसरी मशीन बुलाई जाएगी। मजदूरों को बाहर निकालने के लिए दूसरे विकल्पों की मदद ली जाएगी। प्लान बी के तहत टनल के ऊपर से वर्टिकल ड्रिलिंग की तैयारी हो रही है। आगर मशीन का टूटा हिस्सा निकाले जाने के बाद मैनुअल ड्रिलिंग शुरू हो सकेगी। हालांकि इसमें कितना टाइम लगेगा इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। भारत का पहला सोलर मिशन आदित्य एल वन अब अपने फाइनल फेज की ओर बढ़ रहा है। इसरो चीफ ने शुक्रवार 24 नवंबर को इस बात की जानकारी दी कि 7 जनवरी 2024 को एल वन पॉइंट तक पहुंचने की उम्मीद है। प्रधानमंत्री Narendra Modi 25 नवंबर से 27 नवंबर तक यानी तीन दिन तक तेलंगाना, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश के दौरे पर रहेंगे। इन तीन दिनों में पीएम मोदी तेलंगाना में छह रैलियां और एक मेगा रोड शो करेंगे। इसके अलावा वे तिरुपति में भगवान वेंकटेश्वर के दर्शन भी करने जाएंगे। उज्जैन में बैकुंठ चतुर्दशी के मौके पर शनिवार रात को सृष्टि की सत्ता के हस्तांतरण का अद्भुत नजारा देखने को मिलेगा। रात करीब 11 बजे भगवान महाकाल की सवारी निकाली जाएगी, जो 12 बजे गोपाल मंदिर पहुंचेगी, जहां बाबा महाकाल सृष्टि का कार्यभार भगवान विष्णु को सौंपेंगे। यह परंपरा दोनों देवताओं की माला बदलकर निभाई जाएगी। इसे हरिहर का मिलन भी कहते हैं। जम्मू कश्मीर में सेना और पुलिस ने ज्वाइंट ऑपरेशन में शुक्रवार को रामबन जिले के सरनियाल जंगल में एक आतंकी ठिकाने का भांडाफोड़ किया, जहां से सर्चिंग टीम को हथियारों का जखीरा मिला है। सेना ने जंगल से तीन चीनी ग्रेनेड, एक पाकिस्तानी ग्रेनेड सहित भारी मात्रा में गोला बारूद और विस्फोटक बरामद किए। इसके अलावा ए के फोर्टी सेवन मैगनीज भी मिली है। आज राजस्थान की एक सौ निन्यानवे विधानसभा सीटों पर वोटिंग हुई। मुख्य निर्वाचन अधिकारी राजस्थान के अनुसार दोपहर तीन बजे तक प्रदेश में पचपन दशमलव छह तीन फीसदी मतदान हुआ। शहरों से लेकर गांवों के बूथों पर मतदाताओं की लंबी लाइन लगी रही। छिटपुट विवाद को छोड़कर मतदान शांतिपूर्वक हुआ। पंजाब में लुधियाना रेलवे स्टेशन से करीब पाँच से सात किलोमीटर की दूरी पर नशे में धुत ड्राइवर ने रेलवे ट्रैक पर ट्रक दौड़ा दिया। इसके बाद ड्राइवर ट्रैक पर ही ट्रक को छोड़कर फरार हो गया। इस ट्रक से दिल्ली से अमृतसर जा रही गोल्डन टेम्पल एक्सप्रेस ट्रेन टकरा गई। हालांकि इसमें किसी के हताहत होने की खबर नहीं है।
मध्य प्रदेश का मालवा निमाड़ यानी इंदौर उज्जैन संभाग अगले तीन दिन यानी 25, 26 और 27 नवंबर को भीग सकता है। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस और चक्रवात की वजह से प्रदेश में सीजन का पहला मावठा गिरेगा। इंदौर उज्जैन संभाग में ओले गिरने का भी अनुमान है, जबकि भोपाल नर्मदापुरम में 27 नवंबर को बारिश हो सकती है। इस दौरान तेज हवा भी चलेगी। मौसम केंद्र भोपाल ने अगले तीन दिन के लिए बारिश, ओलावृष्टि और तेज हवा चलने का अलर्ट जारी किया है। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।